नमस्कार दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी के बड़े बड़े दावों के 24 घंटे भी नहीं बीते हैं। 24 घंटे भी प्रधानमंत्री मोदी के अमेरिका में दिए उस बयान के नहीं बीते हैं जिस बयान में प्रधानमंत्री मोदी ने एक अमेरिकी पत्रकार के सवाल का जवाब देते हुए कहा कि लोकतंत्र भारत की रगों में है, लोकतंत्र हमारा डीएनए है, भारत में किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं होता। कास्ट, रिलीजन और क्रीड के आधार पर किसी भी तरह से भेदभाव भारत में किसी के साथ नहीं होता और भारत संविधान और लोकतंत्र के आधार पर चलता है। लेकिन 24 घंटे के भीतर प्रधानमंत्री मोदी के इस बड़े दावे को पलीता उनकी ही पार्टी के एक मुख्यमंत्री ने लगाया है। उस मुख्यमंत्री का नाम है himanta biswasharma, असम के मुख्यमंत्री हैं। क्या कहा है सुनिए और समझिए कि जब अमेरिका में प्रधानमंत्री मोदी इतनी बड़ी-बड़ी बातें करते हैं, अखबारों की सुर्खियां बनते हैं और लोकतंत्र और संविधान की दुहाई देते हुए किसी भी तरह के भेदभाव से साफ इनकार करते हैं, जबकि हकीकत क्या है हम सब जानते हैं, तब उन्हीं की पार्टी का एक मुख्यमंत्री कैसे Twitter पर चंद शब्द लिखकर अपनी मंशा जाहिर कर देता है और पता चलता है कि प्रधानमंत्री जो कह रहे हैं वो हकीकत से कोसों दूर है। क्या लिखा है और क्यों मैं ऐसा कह रहा हूं? यह प्रधानमंत्री मोदी के उस साझा प्रेस कॉन्फ्रेंस की तस्वीर है जिस तस्वीर के साथ आज के अखबारों की वो सुर्खियां हैं जो आपने सुबह पढ़ी है, जिसका जिक्र मैंने किया, जिसे पढ़कर लगेगा कि प्रधानमंत्री मोदी ने कितनी बड़ी बात कर दी। चैनलों पर लगातार कवरेज है, तालियां हैं, शोर है, और ये कि प्रधानमंत्री मोदी ने करारा जवाब दे दिया उस अमेरिकी पत्रकार को जिसने कहा था कि भारत में अल्पसंख्यकों के प्रति सलूक होता है, उसके प्रति आप क्या सोचते हैं। रवैये पर सवाल उठाया था भारत सरकार के रवैये पर। यह तस्वीर तब की है, लेकिन यह एक ट्वीट है जो आज न सिर्फ वायरल हो रहा है बल्कि Twitter पर ट्रेंड भी हो रहा है। Hussain Obama कुछ देर पहले नंबर वन ट्रेंडिंग पर था, Hussain Obama. अब Hussain Obama क्या है समझने की कोशिश कीजिए। आप जानते होंगे शायद कि Barack Obama का पूरा नाम, Barack Obama का पूरा नाम Barack Hussein Obama है। अब यह क्यों कहा, इसको समझाने के लिए पहले इस ट्वीट को समझिए और क्यों यह बात आई और क्यों मैं ऐसा कह रहा हूं। रोहिणी सिंह एक जर्नलिस्ट हैं, सीनियर जर्नलिस्ट। उन्होंने Twitter पर लिखा तीन बजकर चौबीस मिनट पर Has an FIR been filed in Guwahati yet against Obama for hurting sentiments? Is Assam police on its way to Washington to get Obama offloaded from some flight and arrest him? ये रोहिणी सिंह ने इसलिए लिखा क्योंकि असम पुलिस, himanta biswasharma की पुलिस, कई राज्यों में किसी ने अगर कोई ट्वीट किया या सरकार के खिलाफ या असम सरकार के खिलाफ या कोई ऐसा ट्वीट जो सत्ता, बीजेपी की सत्ता के लिए असहज हो या प्रधानमंत्री मोदी के लिए असहज हो, तो असम पुलिस जाती है, एफआईआर दर्ज करती है और उसके बाद गिरफ्तारी के लिए असम से बाहर चली जाती है। पवन खेड़ा जो कांग्रेस के नेता हैं, उन्हें गिरफ्तार करने के लिए असम पुलिस दिल्ली पहुंच गई थी। जिग्नेश मेवानी जो गुजरात के विधायक हैं, उन्हें अरेस्ट करके गुवाहाटी ले जाया गया था और कितना कुछ तमाशा हुआ था वो सब जानते हैं। तो रोहिणी सिंह ने barack obama के उस बयान का जिक्र किए बगैर, चूंकि barack obama जो अमेरिकी प्रेसिडेंट रहे हैं, दो बार लगातार प्रेसिडेंट रहे आठ साल तक, और प्रधानमंत्री मोदी उन्हें my friend Barack कहते रहे, my friend Barack कहकर किस्से और कहानियां सुनाते रहे। तस्वीर सामने है जब barack obama भारत आए थे और तब जब प्रधानमंत्री मोदी इस दस लाख के सूट वाले तस्वीर के साथ भी barack obama के साथ थे और लगातार जिसे my friend Barack कहते रहे, उस barack obama ने जब कल प्रधानमंत्री मोदी की तरफ से जो साझा प्रेस कॉन्फ्रेंस होनी थी जो बाइडन के साथ, उसके पहले उन्होंने कहा सीएनएन से एक इंटरव्यू में कि अगर मैं प्रधानमंत्री मोदी से बातचीत करता तो उनसे कहता कि वह भारत में अल्पसंख्यकों के अधिकारों की रक्षा नहीं करेंगे तो ऐसी ऐसी आशंका है कि भारत टूट सकता है, विभाजित हो सकता है, ऐसी कुछ बात कही। उससे नाराज एक बड़ा तबका भारत में है। रोहिणी ने इशारा यही किया कि क्या एफआईआर फाइल होगी गुवाहाटी में barack obama के खिलाफ सेंटिमेंट, भावनाएं आहत करने के मुद्दे को लेकर, और असम पुलिस क्या वाशिंगटन जाएगी ओबामा को अरेस्ट करके गुवाहाटी लाने के लिए। जवाब जो दिया असम के मुख्यमंत्री ने, उसमें बीजेपी का दोमुहापन और मुसलमानों के प्रति बीजेपी के मुख्यमंत्रियों का रवैया वो आपको सामने दिखेगा। himanta biswasharma ने Twitter पर लिखा, there are many Hussain Obama. Hussain Obama, गौर करिएगा, barack obama का पूरा नाम Barack Hussein Obama है, हालांकि उन्हें दुनिया में लोग barack obama ही बोलते हैं। उनके पिता अफ्रीकी मुस्लिम मूल के थे, इसलिए उनका पूरा नाम Barack Hussein Obama है। तो himanta biswasharma ने लिखा, there are many Hussain Obama in India itself. Bharat में पहले से ही बहुत ज्यादा Hussain Obama हैं, हुसैन पर जोर है कहने का मतलब, और हुसैन क्यों कहा जा रहा है आप समझ सकते हैं। We should prioritise taking care of them before considering going to Washington. The Assam police will act according to our own priorities.
मतलब साफ-साफ निशाना साधा Hussain Obama कहकर कि यहां बहुत सारे Hussain Obama हैं और हम अपनी प्राथमिकता तय करेंगे। वाशिंगटन जाने के बजाय असम पुलिस अपनी प्रायोरिटी के आधार पर एक्ट करेगी। ये एक मुख्यमंत्री ने लिखा और लिखने के बाद बहुत सारे लोग सवाल पूछते हुए Twitter पर इसके इस, ए, असम के मुख्यमंत्री के इस बयान के हिसाब से Twitter पर ट्रेंड कर रहा है, नंबर वन ट्रेंडिंग। अब सवाल ये उठता है कि ऐसा लिखना, इसके पीछे मंशा और himanta biswasharma का जो पूरा ट्रैक रिकॉर्ड है जिसमें लगातार अल्पसंख्यकों के प्रति उनका जो नजरिया बीते कुछ सालों से, और सब जानते हैं कि पहले कांग्रेस में थे, लेकिन छह सात सालों के दौरान himanta biswasharma का ऐसा कायाकल्प हुआ है कि एक से एक उनके बयान, बहुत सारे लोग उनकी तुलना योगी आदित्यनाथ से करने लगते हैं कि दो ऐसे मुख्यमंत्री बीजेपी के जो मुसलमानों के प्रति अपने रवैये को लेकर और कट्टर हिंदुत्ववादी एजेंडे को लेकर एक प्रवृत्ति के साथ आगे बढ़ने की कोशिश करें। बहरहाल ये उनका बयान आया, इस बयान की आलोचना तो लगातार हो रही है, लेकिन मकसद आप देख रहे हैं। तो प्रधानमंत्री जिस राष्ट्रपति, पूर्व राष्ट्रपति को अपने दोस्त मानते हैं और एक पूर्व राष्ट्रपति के लिए इस तरह के शब्दों का इस्तेमाल, there are many Hussain Obama, क्या कहता है समझिए। उसके बाद Twitter पर बहुत सारे लोग जो लिखने लगे, जैसे रोहिणी सिंह ने भी एक जवाब दिया, big former president of United States Barack Obama profiled as Muslim and equated with a criminal by a BJP chief minister, is this the official position of India? MEA को उन्होंने टैग किया। क्या यह भारत का ऑफिशियल पोजीशन है कि barack obama को आप एक मुस्लिम के तौर पर कहकर उनकी तुलना ऐसे आप कर रहे हैं जो himanta biswasharma ने किया? ये रोहिणी ने ट्वीट किया, रोहिणी के ही ट्वीट पर himanta biswasharma ने यह जवाब दिया था। उसके बाद बहुत सारे लोग लगातार लिख रहे हैं, मोहम्मद जुबैर ने लिखा कि ये, अ, रिलीजियस डिस्क्रिमिनेशन है चीफ मिनिस्टर के, के द्वारा by threatening to take care Indians like Hussein Obama. ये stresses on the name who criticise Indian government and speaks in line with former US president, ये जुबैर ने लिखा। वैसे ही सुहासिनी हैदर ने लिखा, a day after PM Modi said, said at the White House that there is no discrimination on discrimination और टारगेटिंग ऑफ माइनॉरिटीज इन इंडिया, और उसके बाद ये टैग किया। चूंकि प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि भारत में रिलीजन, कास्ट और क्रीड के आधार पर, धर्म और जाति के आधार पर कोई भेदभाव नहीं होता, तो इसलिए ये सारे लोग मुख्यमंत्री के उस, अ, ट्वीट के साथ ये सवाल पूछ रहे हैं। Shocking and disturbing. A day after PM says in Washington, democracy is our DNA, is in our DNA and there is no discrimination on, in India.
बहुत सारे लोगों का ट्वीट में देख रहा हूं। सुप्रिया श्रीनेत ने फिर लिखा कि जैसे himanta biswasharma ने जिसको प्राइम मिनिस्टर अपने दोस्त कहते रहे, उसको लेकर कैसे प्रेसिडेंट ओबामा को एक मुस्लिम के तौर पर चिन्हित किया गया। अब प्रेसिडेंट ओबामा को लेकर जो प्रधानमंत्री मोदी कहते रहे, अक्षय कुमार का ये एक इंटरव्यू है प्रधानमंत्री मोदी के साथ, हालांकि एएनआई का है, एएनआई के हवाले से बता रहा हूं, जिसमें वो
कि आग्रह है कि मेरी नींद में बढ़ा।
barack obama को कैसे दोस्त बताते रहे और कहते रहे कि barack obama उनके लिए कैसे चिंतित रहे, उनकी सेहत तक के लिए चिंतित रहे।
तो बाबा जब मुझे मिले तो वो भी सबसे पहले मेरे डीसी के में उलझ गए। बोले मोदी जी क्यों ऐसा करते हैं? तो मैं, हम दोनों अच्छे दोस्त हैं, तू तारी करके बुलाते हैं एक दूसरे को, तो तू ऐसा क्यों करता है?
हम दोनों अच्छे दोस्त हैं। उसके बाद सूर्य प्रताप सिंह एक पूर्व आईएएस अधिकारी हैं, उन्होंने लिखा जिसे कभी pm modi ने मेरा मित्र barack कहा, आज उसी पर बीजेपी का एक सीएम द्वारा Hussain Obama यानी मुस्लिम कहकर व्यंग किया जा रहा है। इस तरह से वो सारे लोग लिख रहे हैं। स्वाति चतुर्वेदी ने भी लिखा, why have you sabotaged PMO India, tag करते लोग हैं, USA trip, the dog whistles and religious profiling is par of course. Siddharth Varadarajan the Wire के एडिटर हैं, उन्होंने लिखा there is absolutely no space for discrimination, ये प्रधानमंत्री मोदी का स्टेटमेंट है। Said the Vishwaguru in DC, he was lying of course, which is why his Assam CM can reply to Rohini Singh. मतलब कहा कि सीधे सीधे प्रधानमंत्री झूठ बोल रहे हैं अगर वो कहते हैं कि भारत में कोई भेदभाव नहीं है कास्ट या रिलीजन के आधार पर। ऐसे बहुत सारे ट्वीट्स हैं, अब कितने ट्वीट गिनाऊं, लेकिन सवाल फिर वही उठता है कि प्रधानमंत्री मोदी जब कहीं विदेश में या देश में जब बड़ी-बड़ी बातें करते हैं तो ऐसी बातें करते हैं, लोकतंत्र और संविधान की दुहाई देते हैं, किताबी बातें करते हैं, सैद्धांतिक बातें करते हैं, नैतिक बातें करते हैं, कई बार विश्वगुरु की तरह बात करते हैं, कई बार संत की तरह बात करते हैं, कई बार महामना मोदी बनकर बात करते हैं, लेकिन उनकी ही पार्टी के मंत्री, मुख्यमंत्री, सांसद, मैंने सुबह के वीडियो में भी विस्तार से आपको बताया था कैसे उनके बयान होते हैं, कैसे अल्पसंख्यकों को टारगेट पर रखते हैं। और तो और लोकतंत्र की दुहाई प्रधानमंत्री मोदी ने अमेरिका में भी दी और देते हैं लोकतंत्र की दुहाई, अभिव्यक्ति की आजादी की दुहाई, लेकिन अभिव्यक्ति की आजादी को भारत में बीते कुछ सालों में कैसे कई बार सेलेक्टिव ढंग से कुचला गया, उसकी भी बहुत मिसालें हैं। कैसे बहुत सारे अल्पसंख्यक अलग-अलग मामलों में फंसाकर, दंगों से लेकर तमाम तरह के ऐसे मामलों में फंसाकर उन्हें जेलों में ठूसा गया, उन पर यूएपीए, सेडिशन से लेकर और ऐसी धाराएं लगाई गई जिस एनएसए तक लगाया गया, जिसमें महीनों सालों तक उन्हें जेलों में सरना पड़ा। सिद्दीक कप्पन से लेकर डॉक्टर कफील तक कई ऐसे नाम मिसाल के तौर पर सामने है। कुछ छूटे, कुछ आज भी जेल में है। लेकिन वही प्रधानमंत्री जब अमेरिका में कहते हैं तो कम से कम 24 घंटे, 48 घंटे, 24 दिन तक तो उनके कहे का लिहाज रख लेते हैं। लेकिन एक मुख्यमंत्री अगर इस तरह से ट्वीट करता है, Hussain Obama, और इशारों में हर आलोचना करने वाली आवाज को हुसैन से चिन्हित करता है, तो मकसद और मतलब आप समझ लीजिए। और ये कोई पहली बार नहीं है, ऐसे भी ये वोट को लेकर भी एक उनका कुख्यात बयान है, कुछ दिन पहले मैं देख रहा था जिसमें उन्होंने कहा था, शायद एक दो साल पहले, जिसमें उन्होंने कहा था कि मियाँ मुसलमान हमें वोट नहीं देते हैं, मियाँ मुसलमान हमें वोट नहीं देते हैं। यही बीजेपी के नेताओं का अपना रवैया और तरीका है। वो मानते हैं कि मुसलमानों की हैसियत हमारे लिए कोई नहीं है, अगर मुसलमान हमारे लिए मायने नहीं रखता क्योंकि बहुसंख्यक आबादी हमारे साथ है, तो मुस्लिम की हम परवाह क्यों करें, या मुसलमानों को जब तक टारगेट नहीं करेंगे, जब तक मुसलमानों को उनकी हैसियत नहीं दिखाएंगे, तब तक हिंदुत्व का एजेंडा कैसे बढ़ेगा और बहुसंख्यक आबादी की गोलबंदी कैसे होगी। यही तरीका है। लेकिन कहने के लिए जब मंच होता है, जब उनकी वॉइस प्रधानमंत्री की रिकॉर्ड होने होती है, दुनिया के सामने जानी होती है, तब उसी तरह की बात करते हैं जैसे अमेरिका में उन्होंने कहा कि लोकतंत्र हमारे डीएनए में है, लोकतंत्र हमारी रगों में है, लोकतंत्र को हम जीते हैं, भेदभाव का कोई सवाल नहीं, और मिसाल सामने है। तो फिलहाल इस वीडियो को खत्म करते हैं, फिर मुलाकात होगी किसी और वीडियो में। अगर आपने अब तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करेंगे, और सब्सक्राइब किया तो ज्वाइन करेंगे। नमस्कार।